हाई फ्रेंड्स वेलकम तु दा डेस्क फ्रेंट्स काफी लड़के बोलते हैं या काफी लोग बोलते हैं जो इंग्लिश सिखाते हैं वह यह बोलते हैं कि आपको अगर इंग्लिश बोलना सिखना है तो आपको इंग्लिश में बोलने से पहले आपको इंग्लिश में सोचना पड़ेगा तो क्या यह सही है क्या सच में हमें इंग्लीश बोलना सिखने के लिए इंग्लीश में ही सोचना पड़ेगा बिल्कुल नहीं फ्रेंट्स जब हम हिंदी बोलते हैं या हिंदी में हम किसी से बात कर रहे होते हैं तो क्या बात करने से पहले हम सोचते हैं नहीं सोच तो तो मैं उसको बहुता वेसाला रुकना मेरे को और थोड़ा सोने दे चुन्ट सुनकर बोलना शुरू किए और बोलते बोलते हमारे जबान पर ऐसे चड़ गई कि हमें पता ही नहीं चलता है कि मैं साला बोल रहाओ के इसी तरह से लेंग्वेज की भी बात होती है अगर हम किसी लेंग्वेज को बोलना सिकhना चाहते हैं तो उसको उसी भाशा में सोचना ज़रूरी नहीं है जब हमें आता लुष भाशा सोचना sod करो तो यह घलत है फ्रेंट्स मेरा कहना यह है कि अगर आपको इंग्लिश बोलना सिखना है तो सबसे पहले आपको इंग्लिश बोलने की शुरुवात करनी चाहिए शुरुवात सबसे बड़ी चीज होती है शुरुवात मिंस आप जो कुछ भी सिख रहे हैं जो कुछ भी भी जो बोलेंगे ऐसे लिस बिन फाल्तू के बोलते रहे हैं अपक हैले में बोलिये किसे रेंचसे बोलिये कि दिस इस माइपन या आपको कभी भी ऐसा बात ऐसी बात बोलने की नौबत आती है तो आप उसको वैसे ही बोले कि this is my friend ठीक है तो इस तरह से इस वाक को अगर आप दस बार बोलते हैं तो गारेवी बार से आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा उसके बारे में कि इसका English क्या होता है फिर वह खुद वह खुद निकल जाएगा कि this is my friend okay friends तो friends जो language है सिर्फ practice यानि की practice है जितना आप बोलने की आदर डालोगे जितना आप सुन के उसको बोलने की कोशिश करोगे उतना ही आप सिखोगे एक बच्चा जब कोई भी language सिखता है तो क्या आप उसको सिखाते हैं रोज रोज उसका class लेते हैं नहीं लेते हैं आपको य सुनता है ध्यान से सुनता है और यह समझनी की कोशिश करता है कि वह फला क्या बोल रहा है तो उसका मतलब सामने वाला क्या समझ रहा है अगर जैसे मैंने किसी बच्चे को बोला कि कम यह तो कम यह तो कोई वह बच्चा शायद नहीं समझे उस ताइब में लेकिन हमां किसी समझदार आदमी को बोले जो समस्जता है कॉमियर का मतलब कि कोमियर और किसी बचे ने देखा कि कॉमियर बोला तो वह उसके पास गया इसका मतलब कम ev का मतलब होता है मेरे पास आओ तो वह भी बोलना शुरू कर далее कह एगा दुसरी बार से अपनी किसी को भी बोलेगा तो बोलेगा कर देगा केर तो वो Alleg कोम च्च्च तो वकोम हैर वो सिख गया कै बह 250 क्या हो वी सिख गया किम व 만큼 लाते किसी को बोलते कभी कम है इसी तरह से हम जो रोज अगर सोचते हैं न हमारे दिमाग में जितने बी सोच आती है 70 पर सट हम रोज की बाते रीपीटेशन करते रहते वही वही बात बोलते हूं तो अगर आप आप में जो कुछ भी सिखा उसको आप इस्तेमाल करना सिखो कोई जरूर नहीं है कि एक दिन में पूरा धाड़ा-धाड़ इंगिलिस बोलना शुरू कर दो आप जो कुछ जितना कुछ भी आप बोल सकते हूं एक ही चीज को आप दस बार बोलो दस बार बोलने के बार देकर ह अ आसे सब्सक्राइब नहीं है ऐसा आता है तो य्म लगाते तो इसमें हो जाएगा आई हैटू ब्ल्स टि तो He has to go आख इसीतरों के संटेंस आपको सिखा दिया गया कि इस तरह के जिदने संटेंस हैं उसमें हेस टूरर हेस्टू लगार बोला जाता है तो आप वह से बोलना शुरू कर दिजिए अपशने करते हों अप nothing जबान पर चढ़ने की है जबान पर चढ़ जाती है फिर्म मुझे या हमें या किसी को भी सोचना नहीं पड़ता है उस शब्द को बोलने के लिए ठीक है फ्रेंट्स हम हिंदी में भी कई बार बोलते बोलते अटक जाते हैं क्योंकि वह शब्द हमें याद नहीं आता है तो जब जो भी शब्द हमारे जबान पर चढ़ा हुआ है वह तपाक से निकलता है फटाक से फुल्वेंटिली निकलता है ति इसी तरह से हम बोलते जाएंगे मुझे खाना है I have to eat मुझे हसना है I have to laugh मुझे काना है I have to sing मुझे कुछ कहना है I have to say something आप दीन बार में जितना भ I have to eat मुझे तरना है I have to swim मुझे बजाल जाना है I have to go to market मुझे सबजी खर दिनी है I have to buy vegetables आप दीन पर पूरा दिन यह ही बोलो इसी की practice को फिर दखना आपको दूसरे दिन से इस तरह की संतिन से जब भी आपके जमन पर आएंगे तो आपको सोचने की जूरब नहीं पड़ जाओगे ठीक है फ्रेंट्स अगर आपको पढ़ाया गया कि मैं कर सकता हूं तो जब भी सकता सकती आता है तो आपको पढ़ाया गया कि जब भी सकता सकती हो तो कैन लेगाना है तो I can do वह गा सकता है he can sing आप दूसरे दिन यह बोलो सारा दिन आप इसी की practice करो प्रैक्टिक में जितना भी आपको बोलने के मौके मिलते हैं इस तरह के sentence आप एक दिन पूरा can की practice करो फिर दूसरे दिन should की practice करो should must की means एक एक दिन में एक एक चीज़ के आप practice करते जाओ means बोलते जाओ उससे संबंदित जितने भी आपको sentence आते है उसको English में बोलो और बोलते जाओ दे यह तक्निक है यह ठीक भी बोलेंगे लेकिन यह एक रास्ता है एक वे है दिशीद वे ओके फ्रेंट इस रास्ते से आप अगर आप फॉलो करेंगे इस रास्ते को इस वे को अपनाएंगे आप तो आप English बोलना ज़रूर सिख जाएंगे ओक फ्रेंट्स मैं उमीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आज के बाद आप यह नहीं सोचेंगे कि English कैसे स्खूंँ कैसे बोलना शुरू करूं कैसे धाड़ाधर बोलना शुरू करूं ठीक है फ्रेंट्स पहले धाड़ाधर बोलने की जुरुद्वत नहीं अब बोलना तो शुरुरू करू वह एक बिल्ली है तो वह एक कैट है इतना सबना शुरू करो कैट वह कुधता है तो है डॉब है कि इतना भी बोना शुरु Auch भला पोक्तन होनी चाहिए दॉर मंनयू डेज़े आ लाना है लिड़ेवां और इंगली सोगर इस वह बलना शुरू करो आप शुरुआत तो करो आप शुरुआत करो देखना आगे खुद वा खुद रास्ता बनता जाएगा और आप मंजिल तक पहुच जाओगे ओकर फ्रेंण्स तो उमीद करता हूँ कि आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करदेना और अभी तक अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबागर और नोटिफिकेशन अन कर देना तकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहुचता रहे और आप इंग्लिश सिखते रहे तक हमारे वीडियो देखने के लिए थाइक्स थाइक्स अलोट और धन्यवाल